Hello students, welcome in my YouTube channel Pathak maths. तो आज मैं दो क्वेश्चन लेकर के आया हूं जो कि पेरीमीटर और एरिया से रिलेटेड है। तो चलिए देखते हैं कि हम क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं इजी वे में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की, जिसमें लिखा है कि four grass beds each of dimension three metre and by one metre, यानी कि जिसकी डायमेंशन क्या है थ्री बाई वन मीटर है, are dug inside a square park, यानी कि एक square पार्क है, एक square के आकार का पार्क है, इसके अंदर चार ठो फोर ग्रास बेड है, यानी कि घास वाली क्यारियां हैं, वो खोदी गई हैं इनसाइड द पार्क, यानी कि पार्क के अंदर की ओर। तो इस तरीके से एक square पार्क है, एक square पार्क है, उसके अंदर फोर ग्रास बेड्स हैं, यानी कि छोटी छोटी क्यारियां हैं। तो इसकी डायमेंशन, क्यारियों की डायमेंशन क्या है, थ्री मीटर है लेंथ और वन मीटर क्या है ब्रेड्थ। और इसी तरीके से सभी की, यानी कि इसकी भी थ्री लेंथ वन ब्रेड्थ, इसकी भी थ्री लेंथ वन ब्रेड्थ, इसकी भी थ्री लेंथ वन ब्रेड्थ है। आगे क्वेश्चन लिखा है <clears throat> and length of park is six metre, और जो पार्क है, पार्क वो कैसा है, square के आकार है, और उसकी लेंथ कितना बोलता है सिक्स मीटर। तो जब इसकी लेंथ सिक्स मीटर है तो इसकी चारों साइड क्या होंगी, सिक्स मीटर की होंगी, क्योंकि ये क्या है, square है, और square की सभी साइड क्या होती हैं, इक्वल होती हैं। और क्वेश्चन लास्ट ने कहा कि find the area of the remaining part of the park, यानी इस पार्क के वह रिमेनिंग पार्ट, यानी कि वह एरिया जहां पर क्यारी नहीं है, यानी कि बेड्स नहीं है, हमें उनकी एरिया को निकालना है। तो सबसे सिंपल है, क्या करेंगे हम, सबसे पहले पूरे पार्क की एरिया निकालेंगे और इसके बाद हम क्या करेंगे, क्यारियों की एरिया निकाल करके उसमें से सेपरेट कर देंगे। पूरे पार्क की एरिया निकालेंगे और उसमें से क्या करेंगे, क्यारियों की एरिया निकाल देंगे। तो फिर जो ये रिमेनिंग पार्ट आपका बचेगा, जो ये वाला पार्ट बचेगा ये, तो यहाँ की एरिया कितनी है, हम इस पार्ट की भी एरिया बता सकते हैं कि ये जो रिमेनिंग एरिया है वो आपकी कितनी बचेगी। तो इस तरीके से हम इस पार्ट की एरिया को निकाल सकते हैं। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले कुछ दिया है तो उसे हम क्या लिखेंगे, गिवन है, यानी कि गिवन एस क्या है, length of park, length of park वो है कितना आपका सिक्स मीटर है। लेंथ ऑफ पार्क कितना है, सिक्स मीटर है। तो हम इसी के साथ क्या निकाल लेते हैं, एरिया ऑफ पार्क। क्या निकाल लेते हैं, एरिया ऑफ पार्क।
तो एरिया ऑफ पार्क, अच्छा पार्क है कैसा हमारा, square के आकार का है, तो एरिया ऑफ पार्क क्या होगा, लेंथ इंटू लेंथ कहें या साइड इंटू साइड, यानी कि जो square होता है उसकी सभी लेंथ इक्वल होती हैं, तो हम लेंथ इंटू लेंथ कह दें या फिर साइड इंटू साइड कह दें। लेंथ क्या है सिक्स, तो सिक्स इंटू क्या हो जाएगा सिक्स, यानी कि थर्टी सिक्स square मीटर। ये क्या आएगा एरिया ऑफ पार्क, ये पार्क की एरिया है। चलिए लिखेंगे नेक्स्ट टाइम, यानी कि पुनः अब हम क्या करेंगे कि एरिया निकालेंगे, बेड्स की एरिया निकालेंगे। तो एक बेड्स की हम क्या करेंगे, पहले डायमेंशन लिख लेते हैं। तो dimensions of, of beds, grass beds, grass beds वो क्या है आपकी three metre into one metre. Then area क्या हो जाएगी इसकी, एरिया ऑफ बेड्स वो आपकी हो जाएगी यही, यानी कि थ्री इंटू वन, यानी कि थ्री वन जा थ्री square मीटर। तो एक बेड की एरिया कितनी आ जाएगी आपकी, थ्री square मीटर, एक बेड की एरिया होगी। तो ऐसे ही कितनी बेड्स हैं, फोर बेड्स हैं, तो उनकी एरिया क्या आ जाएगी, and area of four beds वो क्या हो जाएगा, एक की थ्री है तो फोर की क्या हो जाएगी, फोर इंटू थ्री, यानी कि ट्वेल्व square मीटर। फिर इसके बाद हमें क्या निकालना है, एरिया ऑफ रिमेनिंग पार्क, यानी कि बचे हुए पार्क में जो स्थान बचा है उसकी हमें क्या निकालनी है, एरिया निकालनी है। तो वो क्या हो जाएगा, area of remaining park equal to area of park minus area of four beds, यानी कि चारों बेड्स की एरिया को घटा देंगे। तो एरिया ऑफ पार्क कितना आपका थर्टी सिक्स, क्या लिखेंगे thirty six minus area of beds कितनी है ट्वेल्व, तो क्या हो जाएगा ट्वेल्व। और इस तरीके से थर्टी सिक्स माइनस ट्वेल्व आपका क्या हो जाएगा ट्वेंटी फोर square मीटर, और ये क्या होगा आपका आंसर होगा। तो हम कुछ इस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। और चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर अगला। In the cost of fencing a rectangular field of dimension four forty six metre by twenty four metre. एक रेक्टेंगुलर फील्ड है कुछ इस टाइप से, एक रेक्टेंगुलर फील्ड है, इसकी डायमेंशन क्या है forty six centimetre sorry metre, और अगली डायमेंशन है ट्वेंटी फोर मीटर। ये इसकी डायमेंशन है। एक रेक्टेंगुलर पार्क है, उसकी डायमेंशन क्या है forty six metre and twenty four metres हैं।
आगे क्या बोलता है, <clears throat> at the rate of 3 rupees per metre find the cost of levelling the field at rate of 6 per square metre. यहाँ पर हमें दो चीज़ पता करना है। पहला क्या है, हमें इसमें फेंसिंग करानी है। फेंसिंग का मतलब क्या होता है, बाड़ी लगवानी है, यानी कि इससे हमें, चलो मान लेते हैं कि तार लगवा के इसे कवर करना, क्लोज करवाना है। तो जो फेंसिंग होगी यानी कि जो उसकी बाउंड्री बनेगी वो बनेगी कहाँ, इसकी बाउंड्री पर, यहाँ पर बनेगी फेंस, यहाँ पर लगाया जाएगा। और ये जो हम खींच रहे हैं ये क्या कहलाता है आपका पेरीमीटर, यानी कि जो फेंसिंग होगी, फेंसिंग कहाँ होगी, पेरीमीटर पर होगी। इसके बाद क्वेश्चन में इसके साथ साथ पूछा है कि हमें इसको लेवलिंग भी कराना है, उसकी भी कास्ट पता करनी है। तो लेवलिंग का मतलब क्या होगा कि जो ये फील्ड होगा इसको हमें बराबर करना, तो बराबर कहाँ कराना होगा, हमें बराबर यहाँ करना होगा। और इस चीज़ को हम क्या बोलते हैं, एरिया बोलते हैं। थोड़ा सा ध्यान देना है कि जो फेंसिंग होगी वो कहाँ होगी, पेरीमीटर पर, क्योंकि फेंस का मतलब होता है बाड़ी लगवाना, यानी कि बाड़ी कहाँ लगेगी, बाउंड्री पर लगती है। यहाँ जो लास्ट उसकी सीमा होगी वहाँ फेंसिंग होगी। और जब लेवलिंग कराएंगे तो लेवलिंग कहाँ होगी, उसके अंदर वाले भाग में यहाँ लेवलिंग होगी। और ये क्या कहलाता है आपका, एरिया कहलाता है। तो कंफर्म हो जाएगा आपको कि फेंसिंग कहाँ होती है, पेरीमीटर में, और लेवलिंग कहाँ होगी, एरिया में। मतलब कि इसी rectangle की हमें पहले एक बार एरिया निकालनी है और उसके बाद उसके रेट को मल्टीप्लाई कर देना है, बस हो गया। और तो चलिए कुछ दिया है उसको मैं लिख लेंगे। गिवन है, क्या गिवन है, लेंथ कहें या फिर डायमेंशन कहें, तो लेंथ ऑफ फील्ड वो कितना है 46 metre and breadth of field वो है आपका 24 मीटर। इस प्रकार से अब अगर हम क्या निकालेंगे, पेरीमीटर अगर निकालेंगे तो पेरीमीटर क्या आ जाएगा, पेरीमीटर ऑफ फील्ड वो आपका हो जाएगा two into L plus B, यानी कि टू तो टू, एल क्या आपका 46 प्लस बी क्या आपका 24, और फिर इन दोनों को ऐड करेंगे, ब्रैकेट के अंदर है तो पहले इसको सॉल्व करना है। ऐड करेंगे तो फोर प्लस सिक्स आपका टेन और two plus four six plus one seven into two है तो टू इंटू सेवेंटी यानी कि वन हंड्रेड फोर्टी मीटर हो जाएगी। तो फेंसिंग हमें कितने में करानी पड़ेगी, 140 मीटर हमें क्या कराना पड़ेगा, फेंसिंग करानी है। अच्छा, फेंसिंग का रेट क्या है, थ्री रुपीज पर मीटर। तो लिखेंगे since for rate of fencing, वो क्या है आपका three rupees per metre, three rupees per metre. तो वो कितने में है आपका, एक मीटर पर तीन रुपए का खर्चा है। तो कितने मीटर है टोटल, तो 140 मीटर है। तो राइट कर लेना आपको, therefore total cost of fencing equal to क्या हो जाएगा, थ्री इंटू वन हंड्रेड फोर्टी, यानी कि फोर्टीन थ्री जा क्या होता है आपका फोर्टी टू, और जीरो तो क्या लगेगा जीरो, यानी इस प्रकार से कुल मिलाकर आपको फोर हंड्रेड ट्वेंटी रुपये लगेगा और उसकी फेंसिंग हो जाएगी। और चलिए अब देखते हैं हम क्या कि उसकी हम लेवलिंग का कॉस्ट कैसे निकालेंगे। तो आपको राइट करना है नेक्स्ट टाइम, यहाँ पर हमें एरिया निकालनी पड़ेगी, तो निकालेंगे एरिया ऑफ फील्ड क्या होगा, एल इंटू बी। एल क्या हमारा 46 ऊपर से और बी कितना हमारा 24, इसको हम क्या करेंगे मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो 24 सिक्स जा हो जाएगा आपका 144, कैरी आएगा आपका 14, 24 फोर जा हो जाएगा 96, 96 प्लस 14 करेंगे तो हो जाएगा आपका 110, 110। तो इस प्रकार से 1104 square मीटर क्या होगा आपका एरिया हो जाएगा। और फिर अगर हमें इसकी लेवलिंग का खर्च निकालना है तो एक बार हम फिर से राइट करेंगे, cost of, cost of levelling in one square metre, in one square metre कितना आता है, सिक्स रुपीज आता है। देयरफॉर कॉस्ट ऑफ कितने में कराना हमें, one thousand one hundred four square metre में कराना है, तो कॉस्ट क्या हो जाएगा six into one thousand one hundred four, और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स जीरो मल्टीप्लाई करेंगे जीरो यानी कि टू, सिक्स वन जा सिक्स और सिक्स वन जा सिक्स, यानी कि लेवलिंग कराने का खर्चा आपका आएगा six thousand six hundred twenty four. तो उम्मीद है कि ये क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे और फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।